नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं किस्मत कनेक्शन और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। आज बात करेंगे बजरंग बली की, महावीर हनुमान जी की, और हनुमान जी के जन्मोत्सव पर आपको बताएंगे हनुमान जी की विशेष स्तुतियों के बारे में और उसके प्रयोग के बारे में। सबसे पहले जानते हैं कि हनुमान जी कौन हैं और उनकी महिमा क्या है। देखिए, हनुमान जी भगवान शिव के अंशावतार हैं और श्री राम जी के अनन्य भक्त हैं। हनुमान जी शक्ति और ज्ञान के प्रतीक माने जाते हैं और हनुमान जी की उपासना से तुरंत कष्टों का नाश होता है, जीवन की हर तरह की बाधा दूर हो जाती है। हनुमान जी की विभिन्न स्तुतियों से जीवन में सफलता मिलती है और हर तरह के कष्टों का निवारण होता है। देखिए, हनुमान जी इसलिए शक्तिवान नहीं हैं कि हनुमान जी के पास अपूर्व बल है, वरदान है, अष्ट सिद्धियां हैं, नौ निधियां हैं। हनुमान जी इसलिए महान हैं, इसलिए महत्वपूर्ण हैं क्योंकि वो भक्ति के प्रतीक हैं। भक्ति से ज्यादा शक्ति इस सृष्टि में किसी चीज में नहीं होती और हनुमान जी उसके प्रतीक हैं। एक निष्ठ भक्ति, केवला भक्ति, राम के अलावा हनुमान जी के जीवन में कोई और आदर्श है ही नहीं। इस सीमा तक अगर आप अपने इष्ट की भक्ति करते हैं तो हनुमान जी के समान आप जीवन में बन सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं हनुमान जी की ऐसी स्तुति के बारे में जो हमारे जीवन का एक अंग है। बात करेंगे हनुमान चालीसा की। हनुमान चालीसा तुलसीदास जी द्वारा रचित हनुमान जी की स्तुति है। ये सबसे ज्यादा शक्तिशाली और सिद्ध चालीसा मानी जाती है। अगर आप हनुमान चालीसा का नियमित पाठ करते हैं तो जीवन में सामान्यतः बाधाएं नहीं आती हैं। ज्ञान, विद्या, बुद्धि और शक्ति की प्राप्ति होती है।
कैसे पढ़ेंगे इसको? रोज सुबह और रोज शाम एक बार या तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ रोज करिए और पाठ के पहले भगवान राम की स्तुति करें या भगवान राम का ध्यान करें और हनुमान चालीसा के पाठ के बाद मनोकामना की पूर्ति की प्रार्थना करें। हनुमान चालीसा को जीवन में ऐसे बसा लें जैसे वो आपके जीवन का आधार हो। हर स्थिति परिस्थिति में अगर आप हनुमान चालीसा पढ़ते रहेंगे, आपका कल्याण, आपका मंगल अवश्य होगा। हनुमान जी की दूसरी बहुत शक्तिशाली स्तुति है बजरंग बाण। शत्रु, रोग और भय के नाश के लिए बजरंग बाण हनुमान जी का अमोघ प्रयोग है। इस पाठ में दोहों और चौपाइयों के साथ तमाम बीज मंत्रों का उल्लेख भी किया गया है, जिसकी वजह से बजरंग बाण का पाठ अत्यधिक शक्तिशाली माना जाता है। सामान्य दशाओं में बजरंग बाण का पाठ मत करिए। बजरंग बाण रोज की जाने वाली सामान्य स्तुति नहीं है। सामान्य दशाओं में इसका पाठ मत करिए। विशेष दशाओं में नियमों के साथ इसका पाठ करना फलदायी होता है। जब जीवन मरण का प्रश्न पैदा हो जाए या जीवन में अंधकार दिखाई दे, कोई रास्ता न दिखाई दे, तब बजरंग बाण का पाठ करिएगा। रेगुलर पूजा में बिना किसी बड़ी आवश्यकता के बजरंग बाण का पाठ नहीं करेंगे।
AstroTak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए AstroTak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।